Namaskar Doston, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Vrat Tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, मानसून का सीजन है, हर तरफ बारिश हो रही है और बारिश किसे नहीं पसंद। बारिश को देखना आंखों को सुकून देता है, मन को शांति देता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये बारिश मन को सुकून और आंखों को अच्छा लगने के साथ-साथ आपके जीवन में भी बहुत सारी अच्छी चीजें ला सकता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बारिश के पानी के कुछ उपाय, जिसे कर आप अपने जीवन में किसी भी तरह की परेशानी, समस्या है उसे खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, बारिश के पानी से आप अपने जीवन की तमाम समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। कैसे, वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। चाहे वो समस्या कर्ज संबंधी हो, चाहे वो रोग संबंधी हो, नौकरी पेशे से जुड़ी हुई परेशानी हो, विवाह में देरी और बाधा की समस्याएं हो, या फिर आपको धन की, अकूत धन की इच्छा हो, तो ऐसी तमाम समस्याओं को आप एक बारिश के पानी से हल कर सकते हैं। तो वीडियो को जरूर देखें, अंत तक देखें और वीडियो अच्छा लगे तो इसे जरूर लाइक करें, कमेंट कर मुझे जरूर बताएं। चैनल पर नए आए हैं, चैनल पर इसी तरह की वीडियोस मैं आपके लिए लेकर हर दिन हाजिर होती हूं। वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो जरूर इसे सब्सक्राइब भी करें। तो दोस्तों, आज बात कर रहे हैं हम पानी के उपाय की। पानी के बिना हम सभी जानते हैं जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। पानी शरीर के लिए जितना जरूरी है उतना ही दोस्तों इसका vastu shastra में भी महत्व है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको vastu shastra में पानी के जो कुछ उपाय बताए गए हैं, जो बहुत ही सरल हैं और आपके जीवन को बहुत ज़्यादा खुशहाल बना सकते हैं, बहुत तरह की परेशानियों के लिए उपाय हैं ये। और इन उपायों को, इन टोटकों को अगर आप अपने जीवन में अपनाते हैं, जिसके लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ बारिश का पानी चाहिए, उससे अपनी जिंदगी और अपना जीवन खुशहाल बना सकते हैं, संवार सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, धन प्राप्ति के लिए आप बारिश के पानी से क्या कुछ उपाय कर सकते हैं। तो दोस्तों, बारिश का पानी आपको जमा करना है। इस उपाय में जमा करके आपको रखना कहाँ है? ईशान कोण में। घर के ईशान कोण में बारिश का जमा किया हुआ पानी आप रखें। इससे अचानक धन लाभ की संभावनाएं बहुत ज्यादा बनती है। ध्यान रहे आपको, लेकिन एक खास बात कि जिस भी बर्तन या बोतल में आप पानी रखेंगे उसे जब बारिश हो तो सीधे उसमें आप पानी लें। बारिश का सीधा पानी उसी बर्तन में गिरे और उसी पानी को आप इकट्ठा कर उस बर्तन में, बोतल है अगर वो कोई ऐसी बर्तन है पीतल का जिसमें ढक्कन हो, आप उसको बंद करके घर के ईशान कोण में रख दें। यह आपके घर के लिए बहुत ही उत्तम संयोग लेकर आएगा, अचानक धन लाभ की संभावनाएं बनाएगा।
अब दोस्तों मैं बात कर लेती हूँ घर में खुशहाली के लिए। बहुत सारे ऐसे परिवार रहते हैं जहाँ पे बिन वजह किसी न किसी बात को लेकर कुछ परेशानियां आती रहती हैं। vastu अगर ठीक नहीं है घर का तो कलह होते रहता है, जिसका कोई कारण नहीं होता। छोटी-छोटी बात का बतंगड़ कह सकते हैं परिवार में बन जाता है और लोगों के बीच परेशानी बन जाती है। तो ऐसे में भी आप बारिश के पानी का एक उपाय कर सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको बारिश के पानी को इकट्ठा करना है एक तांबे के बर्तन में। तो तांबे के बर्तन में आप बारिश के पानी को इकट्ठा कर लें और हर महीने में हम जानते हैं दोस्तों दो एकादशी व्रत आते हैं, तो एकादशी की तिथि वाले दिन आपको इससे, उसी पानी से जो आपने तांबे के पात्र में इकट्ठा किया है, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का अभिषेक करना है। इस अभिषेक से आपको नौकरी में तरक्की मिलेगी, व्यापार अगर आप करते हैं उसमें फायदा होगा, कोई करियर, अ, संबंधी परेशानी अगर आपके जीवन में है, आप लगातार कोशिश कर रहे हैं, अ, प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठते हैं, तो वो जो परेशानियां हैं, अगर किसी तरह की बाधाएं हैं तो वो दूर होंगी। परिवार में इससे कह सकते हैं खुशहाली ही खुशहाली आएगी। दो सदस्यों के बीच अगर झगड़े ज्यादा होते हैं परिवार में, किसी बात को लेकर मनमुटाव रहता है, तो इस अभिषेक से वो खत्म हो जाएगा। तो आपको तांबे के पात्र से ये अभिषेक करना है। बहुत सारी बहनों का ये सवाल आता है, बहुत सारी लड़कियां ये सवाल पूछती हैं कि शादी में उनकी दिक्कत हो रही है, तो ये आपके लिए है। विवाह योग को भी बनाता है barish ka pani. आपको इस उपाय में करना क्या है कि अगर विवाह में किसी वजह से देरी हो रही है, बार-बार रिश्ता बनता है लेकिन बिगड़ जाता है, टूट जाता है, बहुत तकलीफ होती है, तो ऐसे में भी आपको एक तांबे का ही पात्र लेना है। अगर घर में नहीं है तो आप ले आए एक तांबे का पात्र। मानसून का सीजन चल रहा है, बहुत ही अच्छा वक्त है। तांबे के उस पात्र में आप सीधे barish ka pani इकट्ठा करें और किसी भी बुधवार को आपको इस पानी से गणपति का, गणेश भगवान का अभिषेक करना है। आपको ये ध्यान रखना है, जब आप अभिषेक करते हैं उसके बाद जो जल की कुछ बूंदें हैं वो अपने हाथ में लेकर ज़रूर उसे ग्रहण भी करें, उसे चरणामृत के तौर पर आप पी लें और उसके बाद ही आपको खाना पीना करना है। सुबह आप ये उपाय कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा है। शास्त्रानुसार बताया गया है कि इससे विवाह के योग तुरंत बनने लगते हैं और जो परेशानियां आती रहती हैं, बाधाएं आती रहती है, रिश्ता बिगड़ता रहता है, वो सब खत्म हो जाता है। तो इस मानसून सीजन में आप भी इस उपाय को जरूर करें।
कई घर में दोस्तों रोगों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी रहती है, तो ऐसे में भी आपको बारिश के पानी का ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। अगर घर में कोई व्यक्ति लंबे समय से बीमार है, दवाइयाँ उन पर असर नहीं करती है, तो आप बारिश के पानी का इस शास्त्रीय उपाय को कीजिए, बहुत ही लाभकारी है। आपको ये करना है प्रतिदिन। इसमें करना क्या है, आपको महामृत्युंजय का जप करते हुए बारिश के पानी की कुछ बूंदें बीमार व्यक्ति को पिलानी है। ऐसा माना जाता है, शास्त्रों में वर्णित है कि इस उपाय से रोगी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाते हैं। व्यक्ति स्वयं भी अगर महामृत्युंजय का जप करते हुए पानी का सेवन करे तो भी उसे उतना ही लाभ मिलता है। तो बारिश का पानी किसी शुद्ध बर्तन में आप जमा कर लें। और एक खास बात मैं बताऊंगी कि बारिश का पानी जब मैं बार-बार बोल रही हूँ जमा करें, तो सीधे उसी बर्तन में जमा करें जिसमें आपको उसे रखना है। और बीमार व्यक्ति को महामृत्युंजय का जप करते हुए हर दिन नियम बना ले कि आप ग्यारह दिन ऐसा करेंगे, आप इक्कीस दिन करेंगे, लगातार ये करें, देखिएगा उनकी बीमारी में जरूर फायदा होगा। कर्ज मुक्ति, कौन है आजकल जो कर्ज से परेशान नहीं है? जिस तरह से धन की समस्याएं होती है, अगर धन की समस्याएं हैं तो वो इंसान कर्ज लेकर काम करता है और फिर परेशान रहता है। तो अगर बार-बार लोन लेने की स्थिति बनती है, कर्ज लेने की स्थितियां बन रही है और उसके बाद आप उसे चुका पाने में असमर्थ हैं, लगातार वो बढ़ता ही जा रहा है, तो ऐसे में भी बारिश के पानी का ये उपाय आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। आपको किसी भी पात्र में बारिश का पानी इकट्ठा करना है और जब भी स्नान करें तो बारिश का पानी जो आपने इकट्ठा किया है उसमें थोड़ी सी उसी जल में आपको दूध मिला लेना है और उसके बाद उसको नहाने के पानी में मिला लें और उसी पानी से स्नान करें। कुछ ही दिन अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको बारिश का पानी इकट्ठा करके एक पात्र में रखना है और रोज नहाने के पानी में कुछ बूंद दूध के साथ मिलाकर उसे डालकर और उसी से नहाना है। कर्ज मुक्ति के लिए इस उपाय को अचूक बताया गया है। अब मैं बात कर लूं दाम्पत्य जीवन को खुशहाल करने की, तो दाम्पत्य जीवन की खुशहाली के लिए भी बारिश के पानी का एक टोटका है। वैवाहिक जीवन को आप सुखी बनाना चाहते हैं तो बारिश के पानी को एक कांच की बोतल में भरकर अपने बेडरूम में रख दें। ऐसा करने से बेडरूम का vastu सही रहता है और पति-पत्नी के बीच झगड़े नहीं होते। और ख़ास बात यह है कि इससे झगड़े तो नहीं होते, दाम्पत्य जीवन हमेशा के लिए खुशहाल हो जाता है। दोनों में बहुत ज़्यादा प्यार रहता है, तालमेल रहता है। तो देखा दोस्तों किस तरीके से बारिश के पानी से अगर आप बारिश का पानी ही एकत्रित कर लें और उससे इन उपायों को करें तो किस तरीके से अपने जीवन की जो ये तमाम समस्याएं हैं उसका आपको समाधान मिलता है। ज़रूर फायदा होगा। इस मानसून आप भी इन उपायों को ज़रूर अपनाएं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।